Welcome back to the channel everyone. I hope you guys you doing absolutely fine. Samsung का एक ऐसा स्मार्टफोन जिसकी आजकल काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई है, जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी A80। एक्चुअली में ये फ़ोन को लॉन्च हुए एक साल से ऊपर का टाइम बीत चुका है, लेकिन जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तब उसकी प्राइस 42,000 के आसपास थी, मतलब कि ये फ़ोन ओवर प्राइस था। आप अच्छे से जानते होंगे 23 जून से फ्लिपकार्ट पर बिग सेविंग डेज सेल शुरू होने वाली हैं। ऐसे में ये स्मार्टफोन की प्राइस कट होकर 21,999 रुपीज़ होगी। इसकी वजह से ये फ़ोन की हाइप आज की डेट में सबसे ज़्यादा क्रिएट हुई है। लेकिन ये स्मार्टफोन खरीदने से पहले आपको इस फ़ोन के प्रोज और कॉन्स जानना बेहद ज़रूरी है, ताकि बाद में जाके आपको ये पता ना चले इसमें ये नहीं है वो नहीं है। इसकी वजह से कोई भी प्रोडक्ट खरीदने से पहले आपको प्रोज के साथ कॉन्स भी जानना ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप इस फ़ोन के प्रोज क्या हैं और उसके बाद कॉन्स क्या हैं ये भी बताऊंगा, जिससे अगर आपको कोई फ़र्क पड़ता है तो ये फ़ोन को आप अवॉइड कर सकते हैं। मेरा काम है फिल्टराइजेशन करके एक अच्छा सा प्रोडक्ट आपको बताऊं, सही जानकारी आप तक पहुंचाऊं। डिसीजन लेना आपके हाथ में है। वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखते रहिए, क्योंकि ये टॉपिक खत्म होने के बाद तीन ऐसे स्मार्टफोन भी बताऊंगा जिसे Budget Flagship किलर कहा जा सकता है। जुलाई के मंथ में लॉन्च होने की पूरी उम्मीद है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आप ऑलरेडी कोई स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, वो ठीक तरीके से चलता है, तो आपको नया स्मार्टफोन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फालतू में पैसे बर्बाद नहीं करने चाहिए, क्योंकि आजकल पैसा कमाना कितना मुश्किल हो चुका है ये तो आप मुझसे बेहतर जानते होंगे। अगर आपको वाकई में ज़रूरत है एक नए स्मार्टफोन की, तभी आप नया स्मार्टफोन लीजिए। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में आपकी वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर से बताइए। सबसे पहला जो प्रोज हैं वो हैं इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन। ये स्मार्टफोन की डिज़ाइन दिखने में यूनिक है, मतलब सैमसंग के जो स्मार्टफोन्स होते हैं उसकी डिज़ाइन दूसरे सैमसंग के स्मार्टफोन से मिलती जुलती होती हैं, लेकिन ये स्मार्टफोन की डिज़ाइन कुछ डिफरेंट टाइप की है। यहाँ पर आपको rear side as well front side दोनों ही तरफ ग्लास की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है और सेंटर में जो फ्रेम है वो है एल्यूमिनियम की, जिसकी वजह से ये फ़ोन दिखने में और इन हैंड फीलिंग में प्रीमियम नज़र आता है। बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन को लेकर मुझे नहीं लगता आपको इस फ़ोन से कोई भी शिकायत होगी। फ्लैगशिप लेवल की बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर सैमसंग ने प्रोवाइड की है। लेकिन इस फ़ोन का जो वेट है वो है 220 ग्राम, यानी कि ये फ़ोन वेट के मामले में थोड़ा सा बल्कि कह सकते हैं, तो वेट के मामले में आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा।
दूसरा जो प्रोज है वो है इस फ़ोन की डिस्प्ले। सैमसंग की एमोलेड डिस्प्ले के बारे में क्या कहना, आप अच्छे से जानते होंगे सैमसंग की सुपर एमोलेड डिस्प्ले का मुकाबला कोई दूसरी ब्रांड की डिस्प्ले से नहीं किया जा सकता। काफ़ी अच्छी डिस्प्ले मानी जाती है सैमसंग की सुपर एमोलेड डिस्प्ले। यहाँ पर आपको 6.7 इंच की full H D plus super AMOLED display देखने को मिलती है और साथ में full view display, no notch, no punch hole, only full view experience. हम में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको डिस्प्ले के अंदर किसी भी टाइप की नॉच पसंद नहीं होती है, तो ये फ़ोन उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। यहाँ पर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी मिल जाता है। ओवरऑल डिस्प्ले को लेकर सैमसंग ने इस फ़ोन में काफ़ी अच्छा काम किया है। तीसरा जो प्रोज है वो है इस फ़ोन का प्रोसेसर। सैमसंग के स्मार्टफोन में क्वालकॉम का प्रोसेसर ये चीज़ बहुत ही कम देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 730G प्रोसेसर देखने को मिलता है। इससे पहले ये प्रोसेसर हमने पोको X2 में देख चुके हैं, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है। Day to day usage, gaming performance सभी मामलों में ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छी तरीके से परफॉर्म करता है। तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस को लेकर मुझे नहीं लगता आपको इस फ़ोन से कोई भी प्रॉब्लम होगी। साथ ही साथ इस फ़ोन में एट जी बी की रैम मिल जाती है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है इस फ़ोन का। चौथा जो प्रोज है वो है इस फ़ोन का यूज़र इंटरफेस। यहाँ पर आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और साथ में वन you आई 2.0 जो कि सैमसंग का खुद का यूज़र इंटरफेस है। जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है वही ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, कोई भी फालतू के फीचर्स और ब्लॉटवेयर देखने को नहीं मिलेंगे। और सबसे अच्छी बात, Xiaomi और Realme के स्मार्टफोन में जो ऐड देखने को मिलती हैं, ऐसी कोई भी ऐड इस फोन में देखने को नहीं मिलेगी। No bloatware, no ads, only clean user interface. पांचवा जो प्रोज हैं वो हैं इस फोन के कैमराज। इस फोन के जो कैमराज हैं वो स्लाइडर मैकेनिज्म के साथ आते हैं। स्लाइडर मैकेनिज्म का मतलब जो डिवाइस के कैमराज होंगे वो छुपे हुए होंगे। जैसे ही आप स्लाइडर मैकेनिज्म को ऑन करोगे ये कैमराज बाहर की तरफ आ जाएंगे। इस फोन में ट्रिपल कैमराज का सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का होगा और जो सेकेंडरी कैमरा होगा वो होगा 8 मेगापिक्सल का, जो अल्ट्रा वाइड फोटो कैप्चर करने के लिए काम आएगा। इसके अलावा जो तीसरा सेंसर होगा वो होगा टाइम ऑफ फ्लाइट लेंस। अब शायद आपको कंफ्यूजन होगी ये टाइम ऑफ फ्लाइट लेंस क्या है, तो ये टेक्नोलॉजी थ्री डी इमेज क्रिएट करने के लिए काम आती है, जिसके जरिए जो फोटो का बुके इफेक्ट है वो और भी ज्यादा अच्छा नजर आता है।
वहीं अगर हम बात करें सेल्फी कैमरा की, तो जैसे ही आप सेल्फी कैमरा मोड को ऑन करोगे तो जो रियर साइड पे जो तीन कैमराज हैं वो एक मॉड्यूल के थ्रू आपके फ्रंट साइड पे रोटेट हो जाएंगे। तो जो रियर साइड पे तीन कैमराज मिलते हैं वही आपको फ्रंट साइड पे देखने को मिल जाएंगे, 48 plus 8 plus time of flight lens. चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस फोन की दो ऐसी कमियां जो पर्सनली मैंने नोटिस की, जिसे हम कमी तो नहीं बोल सकते लेकिन ड्रॉबैक ज़रूर बोल सकते हैं। सबसे पहली जो चीज़ है इस फ़ोन में 3.5 mm ऑडियो जैक का ना होना। जी हाँ दोस्तों, इस फ़ोन में आपको 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलेगा। दूसरी जो चीज़ है वो है इस फ़ोन की बैटरी। यहाँ पर आपको 3700 mAh की बैटरी देखने को मिलती है जो थोड़ी सी कम है। मान के चलिए अगर आप ज़्यादा देर तक पबजी गेम खेलते हैं या फिर कोई और गेम खेलते हैं तो दिन में तीन मरतबा इस फ़ोन को चार्ज करना पड़ेगा। लेकिन प्लस पॉइंट ये है 25 वोट की फास्ट चार्जिंग भी यहाँ पर मौजूद है। अगर आप इन दोनों चीज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं तो डेफिनेटली इस फ़ोन को बाईस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर बाई कर सकते हैं। हो सकता है एच डी एफ सी के कार्ड पर टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाए, यानी कि ये फ़ोन बीस हज़ार पाँच सौ रुपये में भी आप ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं तीन ऐसे स्मार्टफोन जिसे Budget Flagship कहा जा सकता है, जुलाई के मंथ में लॉन्च होने की पूरी उम्मीद है। सबसे पहला जो स्मार्टफोन है वो है oneplus z। ये स्मार्टफोन का भी काफ़ी सारे लोग बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो ये स्मार्टफोन 25,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च किया जाएगा। लीक्स के अकॉर्डिंग ये फ़ोन की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। Front side as well rear side दोनों ही तरफ आपको ग्लास देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी 6.56 इंच की full H D plus infinity O display और ये एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, जिसकी वजह से वीडियोस देखने का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा इमर्सिव होने वाला है। इतना ही नहीं, लीक्स के अकॉर्डिंग ये फ़ोन की डिस्प्ले 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ होगी, जिसकी वजह से आपका टच एक्सपीरियंस और भी एनहांस होने वाला है। इस फोन में हमें देखने को मिलेगा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 765 प्रोसेसर, जो कि 5G network को भी सपोर्ट करता है। लीक्स के अकॉर्डिंग ये फोन दो वेरिएंट्स के साथ लॉन्च होगा, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage, और जो दूसरा वेरिएंट है एट जी बी रैम और two fifty six G B internal storage. यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरास का सेटअप देखने को मिलेगा। मोस्ट प्रोबेबली 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस। यहाँ पर कैमरा नंबर से नहीं खेला जाएगा। अगर आप में से कोई वन प्लस का यूजर हैं तो आप अच्छे से जानते होंगे वन प्लस के जो फोन होते हैं उसका कैमरा ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छा होता है, जिसकी वजह से जो पिक्चर की क्वालिटी होती है वो काफ़ी अच्छी तरीके से निकल के आती हैं। वन प्लस के स्मार्टफोन काफ़ी सारे लोग यूज़ करना चाहते हैं, लेकिन प्राइस ज़्यादा होने की वजह से उसे यूज़ नहीं कर पाते।
लेकिन वन प्लस ये फ़ोन को पच्चीस हज़ार के आसपास की प्राइस में लॉन्च करने वाला है। तो अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार के आसपास है तो डेफिनेटली इस फ़ोन का वेट करना चाहिए। तो ये थे लीक्स के अकॉर्डिंग कुछ ऐसे रीजंस जिसकी वजह से आपको इस फ़ोन का ज़रूर से इंतज़ार करना चाहिए। दूसरा जो स्मार्टफोन है मोटोरोला edge lite. ये स्मार्टफोन भी मोटोरोला एज का लाइटर वेरिएंट है। यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 765G processor मिलेगा और साथ में ये फ़ोन 5G network को भी सपोर्ट करेगा। Four G B RAM, six G B RAM ऐसे दो वेरिएंट्स के साथ ये फ़ोन लॉन्च होगा। 6.7 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले होगी विथ 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। इसके साथ साथ in display fingerprint scanner, 4800 mAh की बड़ी battery with 18 watt fast charging support. Rear side पे क्वाड कैमरास का सेटअप होगा जिसमें प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का होगा। रिपोर्ट्स की माने तो ये फ़ोन की प्राइस पच्चीस हज़ार के आसपास रह सकती है। तीसरा जो स्मार्टफोन है redmi k30 pro। अगर आप एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आपको इस फोन का वेट करना चाहिए। मैं आपको ऐसा क्यों बोलता हूं तो इसके पीछे के कुछ ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से आपको ये फोन का वेट करना चाहिए। सबसे पहला जो रीजन है वो है इस फोन का प्रोसेसर। ये फोन में Xiaomi ने परफॉर्मेंस को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। 2020 का flagship processor Qualcomm Snapdragon 865 processor offer किया जिसका एंटुटू स्कोर है सिक्स लाख टेन थाउजेंड के आसपास। दूसरा जो रीजन है वो है इस फोन की डिस्प्ले। Xiaomi ने इस फोन में सैमसंग के ब्रांड की सुपर एमोलेड डिस्प्ले यूज की है। इसके अलावा HDR10 का support, full view display, no notch, no bezel, almost full view experience. तीसरा जो रीजन है वो है इस फोन का प्राइमरी कैमरा सेंसर। यहाँ पर आपको क्वाड कैमरास का सेटअप देखने को मिलेगा जिसमें प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का होगा और वो भी सोनी IMX686 sensor के साथ, जो काफी अच्छा सेंसर है। इसके अलावा ड्यूअल OIS का सपोर्ट, तो ये भी काफी अच्छी चीज है। चौथे रीजंस की बात करूं तो ये है इस फोन का पॉपअप एलिवेटिंग सेल्फी कैमरा। यहाँ पर आपको एलईडी लाइट देखने को मिलेगी जिसको अपने हिसाब से डिफरेंट कलर में आप चेंज भी कर सकते हो, जो दिखने में काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। साथ में Xiaomi का ये कहना है अगर आप दिन में 100 फोटो भी कैप्चर करते हो फिर भी इसकी ड्यूरेबिलिटी 4 साल तक बनी रहेगी। छठे रीजंस की बात करूं तो ये है इस फोन की प्राइस। रिपोर्ट्स की माने तो ये फोन Qualcomm Snapdragon 865 के साथ पहला ऐसा स्मार्टफोन होगा जो 30,000 के आसपास की प्राइस रेंज में लॉन्च होगा। ये हैं तीन स्मार्टफोन जिसे Budget Flagship कहा जा सकता है, लेकिन सब कुछ डिपेंड करता है फोन की प्राइस पर। बाकी दोस्तों आप बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में इन तीनों फोन में से आप कौन से फोन के लिए एक्साइटेड हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना, क्योंकि आपकी वैल्यूएबल फीडबैक बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है।
उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching. मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपने चाहने वालों का।